हे मैं वाटरफलाई कैसा हम सब गुड देख ली होगी अब तक वी जैनी की वाइरल वीडियो सबने मैंने भी देखी थी रात में तब से मैं सोच रही थी कि मुझे इस पर वीडियो बनानी चाहिए या नहीं लेकिन फिर मैंने वीडियो धिहान से देखी और ये क्लियर पता चल रहा है कि वीडियो वाइरल करने के लिए ही बनाई है मतलब ऐसा नहीं है कि वीडियो को छुप करके रिकॉर्ड किया गया है या ये लीक वीडियो है अगर ऐसा होता तो मैं इस पर कभी वीडियो नहीं बनाती पर इसको देखकर कोई बच्चा भी समझाएगा कि ये वा फोटोग्राफर अमरत्यवलिट ने विडियो शेयर की अपने इस्टाग्राम पर 90% लोग शोर है कि यह वी जैनी है 10% का कहना है कि यह कहां से वी जैसा लग रहा है यह वी नहीं है पर वीजैनी को सपोर्ट करने वाले कह रहे हैं कि जैनी का मैनेजर भी साथ में है अमर ताउलीट ने मतलब वो फोटोग्राफर ने ये फोटो भी पोस्ट की जिसमें उसने लिखा कि वी जैनी साथ में घूम रहे थे फिर वी का ये दोस्त आ गया और जैनी चली गई बाकी पूरे इंटरनेट पर यही है कुछ लोग बोल रहे कि ये वी है ही नहीं बहुत खराब है और मैं हरान हूँ कि एक फोटोग्राफर एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर इतनी गंदी क्वालिटी की फोटो और वीडियो कैसे ले सकता है फोन से बीती बुरी क्वालिटी ने आती एनिवे जो पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं और नए हैं बाहर के लोग हैं आपके लिए इतना ही आप लोग जा सकते हैं और कैसे हो बढ़्या देखो बाहर के लोगों से तो मैं यह नहीं कह सकती प्र pewnे क्या श्रुदी vivo बीजह नहीं कोई बच्चे तो है नहीं कि उन्हें नहीं पता कि इंटरनेट पर क्या चल रहा है। उन्हें सब पता है। फिर भी वो चुप हैं और कुछ नहीं बोल रहे। वो लोग शानती सब अपनी जिन्दगी जी रहें। तो क्या ये सही है कि उनके लिए तुम परिशान हो। वो दोनों अपने अपनी लाइफ में मज़े कर रहें। खा पी रहें। इवेंट अटेंड कर रहें। और कुछ फैन्स अपने घर में दोनों के लिए परिशान हुई जा रहें। मैं सुबह अपना कमेंट सेक्शन चेक कर रही थी। लोगों ने दस दस बार प्लीज प्लीज लिख के भेजाए। प्लीज ये वी जैनी है या नहीं प्लीज बताओ। अरे भाई इससे कोई फरक ने पड़ता कि ये वी जैनी है या नहीं। रियालिटी ये है कि वो दोनों सेलिब्रिटी हैं। हमसे बहुत दूर हैं। और अपनी लाइफ में मज़े कर रहे हैं। और तुम अपने घर में परिशान हो रहे हो। ये रियालिटी है। क्या हम इस मुद्दे को यहीं खतम नहीं कर सकते। मेरे ख्यास से यही करना सही है। अब कमेंट में कोई मुझे बार में नहीं पूछना। मैं रिप्लाई नहीं करूंगी। बाकी गर्मियों की छुटियां आ रही हैं। तो कोई नहीं होपी ढूड़ो। कुछ लैंग्विज क्लासेज लो। वारी जोगा घूमने जाओ। मज़े करो। जल्दी मिलते हैं। सी यू सून।